नमस्कार। आज की कहानी का नाम है सियार की संगति। सियार एक जंगली जानवर होता है, उसकी संगति। तो किसी जंगल में एक शेरनी रहती थी, उसके छोटे छोटे कुछ बच्चे थे। वो भी नई माँ बनी थी, मतलब उनके बच्चों का जन्म कुछ ही समय पहले हुआ था। तो इससे उसके उसके हृदय में छोटे छोटे बच्चों के प्रति अगाध प्रेम था। वह कहीं घूम रही थी। घूमते घूमते उसने देखा कि एक छोटा सा सियार का बच्चा ठंड में तड़प रहा है। उसको ठंड में तड़पते देखकर शेरनी के हृदय में मम, ममता उमड़ पड़ी। वह उस सियार के बच्चे को अपने मांद में ले आई और अपने बच्चों के साथ उसका भी लालन पालन करने लगी, क्योंकि उसे डर था कि कहीं ठंड में ये सियार का बच्चा मर न जाए। फिर क्या हुआ कि सियार का बच्चा भी बड़ा होने लगा और उसके छोटे छोटे बच्चे भी शावक बड़े होने लगे। तो शेरनी सोचती थी कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरे बच्चे बड़े होकर खूंखार हो जाएं और इस सियार के बच्चे को मार डालें। इसलिए वह उन्हें हमेशा समझाती थी, बेटे देखो ये तुम्हारे बड़े भैया हैं, हमेशा इनकी बात मानना, इनकी आज्ञा का पालन करना, कभी भी इनकी अवज्ञा मत करना, ये तो तुम्हारे बड़े भाई हैं, हमेशा तुम्हारी भलाई की बातें करेंगे। तो उसके बच्चे भी ऐसा ही सुनते थे और उसे अपना बड़ा भाई मानते थे। लेकिन बात क्या थी कि ये शेर शेर के बच्चे तो काफ़ी निर्भीक थे, लेकिन सियार का बच्चा डरपोक था, कायर था, बड़े बड़े काम को करने में डरता था। जब भी हाथी आता तो ये कहता, भागो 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 यहाँ से, और शेर के बच्चे उसके पास जाकर लड़ना चाहते थे। लेकिन इसके मना करने के कारण और माँ की दबाव के कारण ये उसका प्रतिकार नहीं कर पाते थे और मन महसूस कर रह जाते थे। एक दिन एक दिन इन्होंने, शावकों ने अपनी माँ शेरनी से कहा कि माँ, भैया तो हमें हर काम से रोकते हैं। कैसे काम से रोकते हैं तुम्हें? जब हम हाथी के पास जाते तो हमें रोकते हैं, जब हम पेड़ पर छलांग लगाते तो हमें रोकते हैं, हम कभी भी चिघाड़ते तो हमें रोकते हैं कि कोई जंगली जानवर आ जाएगा तुम्हारी आवाज़ को सुनकर, तुम चिघाड़ो मत, तुम दहाड़ो मत। ये सुनकर शेरनी सोच सोचने लगती है कि लगता है कि ये सियार का बच्चा शेर के बच्चे को भी सियार बना देगा, इसलिए मेरे बच्चों की भलाई इसी में है कि इससे इसकी संगति समाप्त हो जाए, नहीं तो शेर के बच्चे अगर यदि सियार के बच्चे जैसे हो जाएं तो कितनी बुरी बात होगी। फिर उसने एक प्लान बनाया, अपने छोटे छोटे बच्चों को कहा कि जाओ बेटे तुम लोग दूर जाकर खेलो। उसने अपने बच्चों को दूर भेज दिया। फिर उसने उस सियार के बच्चे को बोला, इधर आओ इधर आओ, आया। तुम्हें पता है कि मैं कौन हूँ? तो जी आप शेरनी हैं। तुम्हें पता है कि तुम कौन हो? तो जी मैं सियार का बच्चा हूँ। तुम्हें पता है कि तुम्हारे छोटे भाई ये कौन हैं? तो जी ये शेर के बच्चे हैं। कभी तो इन्हें पता चलेगा कि ये शेर हैं और तुम सियार हो। तो जी हाँ, पता तो चलेगा। उसमें क्या तुम्हें ज़िंदा छोड़ेंगे? तो नहीं, ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। अभी तुम्हें अप, अपना बड़ा भाई समझते हैं। तो हाँ, ये मुझे अपना बड़ा भाई समझते हैं। तो तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम जल्दी से जल्दी इनकी नज़रों से दूर भाग जाओ, तभी तुम्हारी जान बच सकती है, अन्यथा तुम्हारी खैरियत नहीं है। अगर तुम अपनी भलाई चाहते हो तो तुम यहाँ से जल्दी भाग जाओ। ऐसा सुनकर सियार का बच्चा कुछ देर ठिठका, फिर उसने ऐसी दौड़ लगाई, ऐसी दौड़ लगाई कि वहाँ से बहुत दूर चला गया। तो बच्चों, मुझसे आपसे मुझे यही कहना है कि आप लोग कभी भी सियार की संगति, गीदड़ की संगति, डरपोक की संगति न करें। जो आपको रिस्क लेने से रोके उनकी संगति न करें। आप रिस्क लेंगे तो क्या होगा, आपका नुकसान होगा, लेकिन बदले में आपको अनुभव तो मिलेगा। अगर यदि आप सफल हो गए तो अच्छी बात है, नहीं सफल हुए तो आपको अनुभव मिलेगा। लेकिन अगर आप सियार की संगति करेंगे तो फल क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं। तो इस कहानी से हमें ये शिक्षा लेनी है कि हमें सियार की संगति कभी नहीं करनी है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।